अगर आप दुनिया के बारे में कुछ नया जानना चाहते हैं या फिर कुछ अलग करना चाहते हैं तो भूगोल सब्जेक्ट से पढ़ाई करना आपके लिए सही ऑप्शन हो सकता है। भूगोल यानी कि Geography एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अलग अलग देशों, जलवायु, जंगलों, पहाड़ों, नदियों के बारे में डिटेल में समझाया गया है। पूरी पृथ्वी के ऊपरी सतह को जानने के लिए भूगोल सब्जेक्ट को पढ़ना होगा। पृथ्वी के किस भाग पर कौन सी जगह है, कहाँ पहाड़ है, कहाँ नहीं है, इसकी जानकारी भूगोल पढ़कर ही किया जा सकता है। Geography ग्रीक भाषा का शब्द है। Geography शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है। जियो का अर्थ होता है पृथ्वी का बाहरी सतह और ग्राफी का अर्थ होता है किसी भी चीज का विस्तार से जानकारी लेना या लिखित रूप में वर्णन करना। तो ये तो मैंने आपको भूगोल की छोटी सी परिभाषा को बताया है। आज का हमारा वीडियो बीए इन Geography को लेकर है, जिसके बारे में हम डिटेल में आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। आपको बता दूं कि भूगोल के जनक कौन थे, यानी कि फादर ऑफ Geography कौन थे। यूनान के हिकेटियस को भूगोल का जनक यानी कि भूगोल का पिता कहा जाता है। उन्होंने एक पुस्तक को भी लिखा है जिसका नाम है जैस पीरियड्स, जिसमें उन्होंने पृथ्वी की संरचना, पृथ्वी के हर एक क्षेत्र के बारे में, साथ ही ब्रह्मांड के बारे में भी पूरा वर्णन किया है। अगर हम बात करें Geography सब्जेक्ट में करियर बनाने की, तो Geography की पढ़ाई स्कूल से ही स्टार्ट हो जाती है, लेकिन इस फील्ड में करियर बनाने के लिए ट्वेल्थ के बाद ही सारे रास्ते खुलते हैं। इसके लिए आपको ट्वेल्थ आर्ट सब्जेक्ट से पूरा करना होगा। ट्वेल्थ के बाद आप Geography में करियर बनाने के लिए बैचलर डिग्री से लेकर मास्टर डिग्री, पीएचडी तक कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप पीजी डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि आप remote sensing and geographical information system का कोर्स कर सकते हैं, जिसे शॉर्ट में आर एस जी आई एस कहते हैं। इसकी ड्यूरेशन एक साल की होती है। नेक्स्ट है ज्योग्राफिकल कार्टोग्राफी, इस कोर्स की ड्यूरेशन एक साल की। पीजी सर्टिफिकेट कोर्स अगर आप करना चाहते हैं तो जियोफॉर्मेटिक्स एंड रिमोट सेंसिंग, इस कोर्स की ड्यूरेशन सिक्स मंथ की होती है। इस कोर्स को करने के लिए कुछ खास यूनिवर्सिटी भी आपको बता देती हूँ, जैसे कि Delhi university Delhi, Aligarh Muslim university Aligarh, Patna university Patna, Banaras Hindu university Varanasi, Birla institute of technology Ranchi, institute of geoinformatics and remote sensing Kolkata. तो ये बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट हैं, यहाँ से अगर आप कोर्स करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब Geography में सब्जेक्ट्स की बात करें कि क्या-क्या आपको पढ़ने को मिलेगा, तो Geography सब्जेक्ट कोई छोटा सा फील्ड नहीं है। इसमें अनेक, ये अनेक सब्जेक्टों को जोड़कर बना हुआ है। इसमें कई सारे जॉब ऑप्शन मौजूद हैं। दुनिया में तेजी से बढ़ती हुई प्रदूषण, प्राकृतिक आपदा की समस्याओं को देखते हुए आपको प्राकृतिक आपदा, जलवायु परिवर्तन, आबादी में अत्यधिक वृद्धि, तेजी से बढ़ता शहरीकरण, प्राकृतिक संसाधनों की अपर्याप्तता और बहुसांस्कृतिक एकीकरण जैसे सब्जेक्ट के बारे में जानने को मिलता है।
चलिए, अब आ जाते हैं लास्ट हम जॉब डेजिग्नेशन पर, यानी कि इसमें कौन कौन से पद पर आप काम कर सकते हैं। तो पहला आ जाता है कार्टोग्राफर। कार्टोग्राफर का मुख्य काम होता है नक्शा और उससे जुड़े डायग्राम, चार्ट का निर्माण करना और पुराने नक्शों को टाइम के अकॉर्डिंग चेंज करना। तो इस पोस्ट पर भी काफी सारी जॉब्स होती हैं, आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है आपका एनवायरमेंटल एडवाइजर, यानी कि पर्यावरण सलाहकार। इस पद पर युवाओं को वाणिज्यिक या सरकारी ग्राहकों से पर्यावरण संबंधी नियमों का पालन करवाना या एनवायरमेंट से जुड़े अलग-अलग मुद्दों पर कार्य करना होता है। नेक्स्ट आ जाता है टाउन प्लानर। टाउन प्लानर का मुख्य काम होता है शहर, कस्बों, गांवों, ग्रामीण क्षेत्रों के विकास और प्रबंधन की योजना बनाकर उसमें और अधिक विकास करना। नेक्स्ट आ जाता है आपका जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑफिसर। इस पोस्ट पर काम करने वालों को भौगोलिक इंफॉर्मेशन को उन्हें कलेक्ट करना होता है, उन पर एनालिसिस करना होता है और भी कई सारे काम करने होते हैं। नेक्स्ट आ जाता है कंजर्वेशन। इस पोस्ट पर युवाओं को प्राकृतिक वातावरण की रक्षा करना, एनवायरनमेंट के अनुकूल तरीकों के बारे में स्थानीय समुदायों के बीच जागरूकता बढ़ाने का काम होता है। नेक्स्ट आ जाते हैं जॉब Opportunities पर। तो आप क्या-क्या बन सकते हैं? तो आप जर्नलिस्ट बन सकते हैं, यानी कि जियोग्राफिक जर्नलिस्ट। जर्नलिस्ट का दायरा तेजी से बढ़ता जा रहा है, इसलिए भूगोल इंडस्ट्री में भी जर्नलिस्ट का एक अहम योगदान बनता जा रहा है। ऐसे में ऐसे में Geography की पढ़ाई करने वाले युवा ट्रैवल राइटर बन सकते हैं, एनवायरमेंटल जर्नलिस्ट बनकर अपने करियर की शुरुआत कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है एनवायरमेंटल लॉयर। इस पोस्ट पर काम करने वाले युवाओं का मेन काम होता है प्रदूषण की रोकथाम करना, जलवायु नियंत्रण, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए सामाजिक जागरूकता फैलाना होता है। इस पद पर कार्य करने वाले युवाओं को भूगोल में स्नातक करने के बाद नियम कानून की जानकारी के लिए लॉ करना होगा। नेक्स्ट आ जाता है वेदर फॉरकास्ट। इस पोस्ट पर कार्य करने वाले युवाओं का मुख्य काम होता है मौसम का पूर्वानुमान लगाना होता है। प्राकृतिक आपदा जैसी स्थितियों से निपटने के लिए वेदर फोरकास्ट कार्य करने होते हैं। इसके अलावा इंश्योरेंस कंपनी को डेटा और कंप्यूटर कैलकुलेशन के जरिए यह भी बताना होता है कि किसी आपदा की स्थिति में उनकी कंपनी को कितना घाटा हो सकता है। नेक्स्ट आ जाता है लैंडस्केप आर्किटेक्ट। इस पोस्ट पर कार्य करने वाले युवाओं का मुख्य कार्य होता है पार्क, नेचर रिजर्व, नई जगहों को देखना और इंडस्ट्रियल लैंडस्केप की रूपरेखा बनाकर उन्हें तैयार करने का होता है। तो आज के इस वीडियो में हमने Geography से जुड़े करियर के बारे में बात की है। अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो हमें लाइक करके जरूर बताएं। और अगर और कुछ जानना चाहते हैं तो आप हमें ऐप और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं और ऐसे ही नए नए करियर ऑप्शन जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। And finally thanks for watching.